हेलो फ्रेंड्स तो मैं हूँ एक होम बेकर जो कि उड़ीसा के ढेंकानाल शहर से हूँ। तो आज मुझे एक चॉकलेट केक का ऑर्डर आया 1 केजी का, सिर्फ चार सौ रुपये में देना होगा। तो मैंने क्या किया, वानीला बेस ले ली और इसके ऊपर मैंने पाइनएप्पल क्रश को थोड़े पानी में घोलकर इसमें सोक कर लिया और बीच में क्रीम को, क्रीम में थोड़ा सा चॉकलेट गनाज ऐड करके ये मैंने बीच में दे दिया और तीनों केक केक को मैंने तीनों लेयर में कट किया था। तो बीच में ये मैंने चॉकलेट गनाज वाली क्रीम दे दी और अच्छे से हम इस केक को क्रीम से, चॉकलेट गनाज वाली क्रीम से कवर कर लेंगे और साइड में ऐसे स्क्रैपर से अच्छे से साइड में डिज़ाइन बना लेंगे और ऊपर को, ऊपर का अच्छे से फिनिशिंग कर लेंगे। अब मैं ऊपर ऐसे बॉर्डर बॉर्डर बना रही हूँ। ऊपर का बॉर्डर बनाने के बाद हम नीचे का बॉर्डर बनाएंगे। ये मैंने नीचे का बॉर्डर बना ली। अब हम इस केक को एक cartoon cake बनाएंगे जो कि ओरियो बिस्कुट से। बहुत आसान है ये केक बनाना, आप भी बना सकते हैं। ये ऊपर का बॉर्डर मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगा तो मैंने उसके ऊपर फिर से और एक बॉर्डर बना दी, जो नीचे मैं बनाया था वैसे ही ऊपर बना ली। ये मैंने एक ओरियो बिस्कुट ली है और ऐसे ऊपर रख दिया है दो ओरियो बिस्कुट और नीचे का ऐसे डिज़ाइन बना दी। जो उन्होंने मुझे केक का फ़ोटो भेजा था वैसे ही मैं बना रही हूँ। ये ओरियो बिस्कुट में मैं दो आंखें बना रही हूँ कार्टून का क्रीम से। अब नीचे का मैंने एक स्क्रैपर से फिनिशिंग कर देती हूँ। अच्छे से फिनिशिंग करने के बाद अब मैं चॉकलेट गनाश से ऐसे जैसे बना था वो cartoon cake में वैसे ही दो पैर और दो सींग बना दी और ऐसे आंखों के बीच चॉकलेट गनाश लगा ली। अब मैं अब मैं उसके बीच में वाइट जो नीचे बना था उसके बॉर्डर बना के उसके बीच में थोड़ा लाइन खींच लूँगी। और ऊपर मैंने रंग बिरंगे कलर से, कलर के क्रीम से ऊपर ऐसे।